हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। तो देखिए, आज मैं बहुत ही प्यारा सा डोरमेट बनाना बताऊंगी और दो कलर की ऐसी साड़ी की पट्टियाँ ले लेनी है और इसकी चौड़ाई देखिए पाँच अंगुल मैं रखी हूँ, दोनों की पाँच पाँच अंगुल है। तो ऐसे ले लेना है और दोनों को क्या करना है, इस तरह से ऐसे मोड़ देना है, ऐसे मोड़ना है दोनों को। ऐसे मोड़ने के बाद देखिए ऐसे सिलाई कर देनी है। सुई धागे की सहायता से इसको सिल लेंगे, ऐसे दोनों को सिल लेंगे। देखिए इस तरह से ऐसे सिला गया। देखिए सिलने के बाद एक तरफ ऐसे सेफ्टी पिन लगा लेंगे और इसको पैर से दबा लेंगे, ठीक है। और फिर इसको देखिए इस तरह से ऐसे बनाना है। बहुत आसान है, बहुत जल्दी ये बनके तैयार होता है। तो ये इस वीडियो को आप लोग लास्ट तक ज़रूर देखिएगा क्योंकि बहुत सुंदर बनने वाला है और बहुत जल्दी बनके ये तैयार होता है डोरमेट। ऐसी पुरानी साड़ी, चुन्नी जो भी है तो पुराने कपड़ों से आप लोग बना सकती हैं। तो इसी तरह से ऐसे जितना बड़ा डोरमेट बनाना है तो इसी तरह से ऐसे बनाना है। देखिए इस तरह से। तो देखिए जितना बड़ा आपको मतलब डोरमेट बनाना है उसी के हिसाब से इसको बना लीजिए। और इसके बाद देखिए फिर ऐसे इस तरफ ऐसे इसको मोड़ेंगे और यहाँ पे बनाएंगे, इसमें किनारे पे दो फंदा बना लेंगे, एक फंदे में दो फंदे किनारे पे बना लेंगे। ऐसे एक एक फंदा ही बनाते जाएंगे, इधर उधर भी ऐसे बनाते गए हैं। अब देखिए हर फंदे में एक एक ही फंदा बनाना है, एक एक फंदा, ठीक है।
ऐसे इधर भी बना लेंगे। देखिए एक एक फंदे ऐसे बनाते गए हैं। और यहाँ किनारे पर गोलाई बनाने के लिए यहाँ पे दो फंदे बनाएंगे, ठीक है। ऐसे देखिए, ऐसे दो फंदे देखिए बना लेंगे, ठीक है। अब इसको देखिए, अब इस कलर से बनाएंगे। ऐसे देखिए इस तरह से ऐसे बन गया। अब देखिए अब इस कलर से बनाएंगे तो यहाँ पर सिर्फ एक किनारे पर दो फंदा बनाए हैं गोलाई लाने के लिए, क्योंकि अंडाकार में dormat बनेगा। तो इस तरह से ऐसे एक एक फंदे में एक एक फंदा बनाते जाना है ऐसे। और देखिए इस पट्टी को ऐसे ऐसे पैर से दबा लेंगे और एक एक में एक एक फंदा बनाएंगे ऐसे। देखिए इतना जल्दी बन जाता है ये dormat, बहुत जल्दी बन जाता है और एकदम बहुत सुंदर, मतलब मोटा सा बन के तैयार होता है। देखिए ऐसे बस एक एक में एक एक फंदा ऐसे बुनते जाएंगे। इसी तरह से ऐसे बना लेंगे पूरा। देखिए यहाँ तक बनाते हुए आ गए। अब यहाँ पर देखिए किनारे पर दो फंदा बनाएंगे, दो या तीन, मतलब गोलाई लाने के लिए जितना फंदा यहाँ पे बनता है तो ऐसे आप बना लीजिए ऐसे इस तरह से, तभी गोलाई में अच्छे से आएगा। देखिए दो फंदा, दो फंदा यहाँ पे बन गए ना। अभी एक एक फिर से बनाएंगे, उस बार आएंगे तो एक एक में दो दो बनाएंगे। तो ऐसे बनाते हुए जाना है। देखिए इस तरह से पूरा यहाँ तक बना लेते हैं। अब देखिए यहाँ तक बन गया। अब फिर यहाँ पे ऐसे बनाएंगे दो दो फंदा अब, ठीक है, एक में दो बना लेंगे। अब देखिए इस तरह से बन गया ना। अब फिर इस कलर से बनाएंगे और एक एक में दो दो फंदे निकालेंगे ऐसे। अब देखिए रेड वाली पट्टी को सपोर्ट में रखेंगे, अब बनाएंगे व्हाइट वाले से, ठीक है। अब एक में दो बनाएंगे, दो दो ऐसे बनाएंगे, ठीक है, ऐसे।
एक में दो दो ऐसे बनाते जाएंगे, एक में दो बनाने हैं। तो देखिए यहाँ पे ख़त्म हो गया है, तब भी सुई धागा से इसको ज्वाइंट कर लेंगे। यहाँ पे देखिए सुई धागा से यहाँ पे फिर से ज्वाइंट कर लेना है कपड़े को। तो देखिए फ्रेंड, ऐसे जोड़ने के बाद और एक एक में से एक एक फंदे में से दो दो फंदे अब बनाएंगे। दो दो फंदे ऐसे बनाएंगे तो और जल्दी बनेगा। और इसको ऐसे पैर से दबा लेंगे और एक फंदे में से दो दो निकालेंगे, दो दो। देखिए दो बन, बन गया। ऐसे यहाँ तक बना लेते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। और किनारे पर देखिए अब आ गए ना, तो यहाँ पर मतलब तीन बनेगा या तो चार बनेगा, जितना बनता है तो आप ऐसे बनाते जाइए। एक एक में से दो दो करते जाएंगे, पूरा ऐसे अंडाकार में बनेगा। तो देखिए एक एक में से एक एक फंदे में से अब दो दो फंदे ऐसे बनाते जाएंगी तो बहुत ही अच्छे से बन के तैयार होगा। तो ऐसे बना लेना है। तो अभी बना के मैं आपको दिखाती हूँ। तो देखिए फ्रेंड, एक लाइन जब पूरा बनाएंगे तो दो एक फंदे में दो दो फंदे निकालेंगे। फिर अब जब दूसरा राउंड राउंड बनाएंगे, फिर अब देखिए अब इससे रेड वाले से बनाना है तो एक एक फंदे में एक एक फंदा निकालना है। एक बार एक एक फंदे में एक एक फंदा निकालेंगे और जब दूसरा फिर इसके ऊपर राउंड लाएंगे तो एक एक फंदे में दो दो फंदे निकालेंगे। ऐसे मतलब जितना बड़ा आप dormat बनाना चाहती हैं उतना बड़ा आप बना लीजिए। और बहुत जल्दी मतलब 10 से 15 मिनट, बहुत 20 मिनट में ये dormat काफ़ी बड़ा बन के तैयार हो जाएगा। तो बहुत ही आसान है, बहुत ही जल्दी बनता है। आप लोग इसको ज़रूर बनाइएगा और पुराने कपड़ों का यूज कीजिएगा। तो thank you friend, next video में फिर मिलते हैं। और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आएगी तो प्लीज़ अपने दोस्तों में शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो थैंक यू फ्रेंड।